सोमवार से उपराजधानी में शीत सत्र का आगाज हो गया। इस दौरान हमारी संवाददाता एकता गहरवार ने समाजवादी पार्टी के विधायक अबू आजमी इनसे कैब विधेयक पर चर्चा की। आइए देखते हैं इस पर उनका क्या कहना है।
देश में नागरिकता बिल पर चल रही बहस है, जो भी दंगे फिसाद हो रहे हैं, इस पर हम लोग समाजवादी पार्टी के विधायक हैं अबू आज़मी सर आज हमारे साथ हैं। हम सर की प्रतिक्रिया जानेंगे। सर, आपका क्या कहना है इस बिल के बारे में?
नहीं, ये बिल बिल्कुल कानून के ख़िलाफ़ है। जब पार्टीशन हुआ था उस वक्त इस देश के वो लोग जो आज़ादी की लड़ाई में अगली लाइन में खड़े थे, उन्होंने सर जोड़ कर बैठे वो, और उस वक्त मुसलमानों को कहा गया कि तुम इस मुल्क को छोड़कर मत जाओ। और देखा गया है कि जितने भी मुल्क धर्म के नाम पर चल रहे हैं उन मुल्कों की हालत ख़राब है। आप पाकिस्तान देख लो, बांग्लादेश देख लो, लेकिन जहाँ धर्म के नाम पर नहीं बल्कि कानून का जहाँ राज है, जहाँ पर हर मज़हब के साथ एक वो होता है, इंसाफ होता है। आप जाइए यूके जाइए, आप अमेरिका जाइए, वहाँ तरक्की होती है। लेकिन जब से मोदी जी की सरकार आई, इस आदमी ने हद कर लिया। इस आदमी के पास कोई विज़न नहीं है, सिर्फ हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम, पाकिस्तान हिंदुस्तान, और जो है लव जिहाद, घर वापसी, आर्टिकल 370 और 3 तलाक, न जाने इसकी कितनी चीज़ें, ये सब चीज़ जिसमें सबसे ज़्यादा मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है, वही काम ये आदमी कर रहा है। इसकी खुली मुखालफत मैं नहीं बल्कि इस देश का रहने वाला वो व्यक्ति जो इस देश के कानून को मानता है, वो सब के सब इसका अपोज कर रहे हैं और अपोज होनी चाहिए। आप बताइए कि सनाउल्लाह नाम के वो फौजी जिन्होंने कारगिल की जंग में पाकिस्तान को धूल चढ़ा दिया था, वो अपनी खुद की सिटीजनशिप साबित नहीं कर सके, तो क्या होगा देश के अंदर? जो आदमी, जो लोग, लड़कियां शादी करके अपने घर से चली जाती हैं कहीं, माँ बाप का इंतकाल हो गया, गांव में कोई नहीं रहता, उनसे कहेंगे आप सर्टिफिकेट लाइए बाप की, कहाँ से लाएंगे सर्टिफिकेट लोग? तो ये जानबूझ करके सिर्फ और सिर्फ पोलराइजेशन किया जा रहा है और कुछ लोगों को बाहर से ला करके अपना वोट बैंक बनाने की कोशिश की जा रही है। सरकार फेल है, हर मामले में सरकार फेल है। मुझे तो यहाँ तक डर है, देखिए मैं कहने मुझे कोई डर नहीं है। हिंदुस्तान पाकिस्तान, जब पाकिस्तान अलग हुआ तो पाकिस्तान को कमज़ोर किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुशी है, इंदिरा गांधी ने वो चाल चली और पाकिस्तान से बांग्लादेश को अलग करने में हमारी फ़ौज गई, हमने उनके शरणार्थियों को जगह दिया और हिंदुस्तान पाकिस्तान दो टुकड़े हो गए और छोटा हो गया पाकिस्तान। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं मोदी जी मेरा शक है ये कि जब मोदी जी पहली बार यहाँ प्रधानमंत्री बने, वो पाकिस्तान जिसका उन्होंने पिछले गुजरात के इलेक्शन में हमेशा पाकिस्तान, नवाज शरीफ और मुशर्रफ, मियाँ मुशर्रफ, ना जाने क्या ऐसी बातें करके जो हमेशा वहाँ पे इस चीज़ डिवाइडेशन करते थे, वो जब बने तो सबसे पहले उन्होंने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को यहाँ बुलाया। और आपको पता है कि वो गए थे अफगानिस्तान, कहीं गए थे, वापसी में बिना देश को मालूम हुए उनका जहाज़ चला गया सीधे लाहौर और उनके फंक्शन में गए वो इस तरह। तो इन चीज़ों को देख कर मुझे लगता है कि ऐसा तो नहीं कि इसराइल की, पाकिस्तान की, इन लोगों की एक साजिश बन गई हो कि हिंदुस्तान को भी टुकड़े करो। एक बार टुकड़ा हुआ है और जितने हिंदुस्तानी, जितने मुसलमान यहाँ थे उससे बहुत कम मुसलमान पाकिस्तान गए थे, उससे बहुत ज़्यादा आज भी 25 करोड़ मुसलमान हिंदुस्तान में हैं। अच्छा, इनको क्या करेंगे आप? अगर आप इनकी नागरिकता चेक कर रहे हो, जब सनाउल्लाह साहब नहीं पेश कर सके तो आप जो है इनकी नागरिकता चेक करोगे, नहीं मिलेगी नागरिकता तो आप क्या करोगे, उसको कहाँ भेजोगे इनको? आप इनको रख रहे हो एक कैंप के अंदर। अब ये अगर कौन सा मुल्क इनको लेगा? आप इनको पाकिस्तान कैसे भेज सकते हो? पाकिस्तान का हमें नहीं चाहिए इनको। बांग्लादेश कहेगा भाई हम आप क्या एविडेंस है कि मेरे लोग हैं ये? अफगानिस्तान कहेगा मुझे नहीं चाहिए, तो कहाँ जाएंगे ये लोग? क्या इनको मार दोगे आप? इतने कितने लोगों को मारोगे आप? अभी इतना आपने उठाया तो अमेरिका सैंक्शन लगा रहा है आपके ऊपर। तो मुझे डर है कि हिंदुस्तान के टुकड़े करवाना चाहते हैं। और मैं बहुत ही बहुत ही मजबूती से कह रहा हूँ, आप देखिए जीडीपी गिर रहा है, किसान आत्महत्या कर रहा है, रोजगार कम हो गया, उसके बाद भी ये धनधनाते अहंकार में फिर रहे हैं। इसका मतलब इस देश को बचाना है। मैं आवाज़ दे रहा हूँ, इस देश के रहने वाले वो लोग जो गांधी जी को मानते हैं, जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के संविधान को सलाम करते हैं, उन सबको इकट्ठा होकर के इस सरकार के इस कानून के ख़िलाफ़ हमें जो है बिल्कुल नो कोऑपरेशन मूवमेंट चलाना चाहिए और बिल्कुल इस कानून को वापस लेना चाहिए।
ये थे हमारे साथ अबू आज़मी सर, जिन्होंने पूरी तरह से नागरिकता बिल का विरोध जताया है। साथ ही मुस्लिमों पर कड़ा अन्याय हो रहा है, ये सीधे साफ शब्दों में कहा है। एकता गहरवार के साथ वीरेंद्र खोबरागड़े, INBCN news, Nagpur.